हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग? आज है हमारे क्लास का पार्ट 14। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं majirel mix के बारे में। जो ये majirel mix है, ये majirel की एक सब फैमिली है। majirel की छः सब फैमिली होती है। तो पांच सब फैमिली के बारे में हमने बात कर ली थी पार्ट 13 के अंदर। तो आज हम बात करेंगे majirel mix के बारे में। जो ये majirel mix है, इसको हमने अलग से क्यों लिया हुआ है? क्योंकि इसको हम यूज़ करते हैं न्यूट्रलाइजिंग के लिए। तो इसका मिक्सिंग रेशियो बहुत अलग होता है, इसको सेंटीमीटर के अकॉर्डिंग हमें लेना पड़ता है दूसरी कलर ट्यूब्स के अंदर। तो बहुत अलग होता है इसको न्यूट्रलाइजिंग करने का तरीका। तो आज हमारा टॉपिक होगा majirel mix का। तो मैं आज, आज भी यही बात बोलूँगा, आज का टॉपिक भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको भी आप ज़रूर देखें। चलो टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। majirel family, ठीक है, majirel जो फैमिली है इसका एक और क्या है, आपकी सब फैमिली होती है जिसका नाम है majirel mix. ठीक है, majirel जो फैमिली है उसकी एक सब फैमिली है majirel mix. तो जो ये majirel mix है इसके अंदर आपको तीन शेड देखने को मिलेगा, जैसे ब्लू, ग्रीन एंड वॉलेट। तो जो ये तीन शेड है ये कोई कलर नहीं है, इसको सिर्फ आप यूज़ करोगे न्यूट्रलाइजिंग के लिए। आप अगर सोच रहे हो कि अगर आपको ब्लू कलर करना है तो आप ये यूज़ कर लोगे, आपका ब्लू कलर आ जाएगा। तो ब्लू कलर ऐसे नहीं आता है। ब्लू कलर के लिए आपको क्रेजी कलर यूज़ करना पड़ता है, उसके लिए आपको प्री लाइट करने के बाद फिर आपको डिपॉजिट करना होता है। तो ये जो कलर्स होते हैं ब्लू, ग्रीन, वॉलेट, इसको आपको यूज़ करना होता है सिर्फ न्यूट्रलाइजिंग के लिए। न्यूट्रलाइजर आप क्यों यूज़ करते हो वो मैंने आपको बता दिया क्लियर। आपको अंडरकोट को कट करना होता है या फिर कोई भी आपने फैशन शेड करवाया हुआ है, जैसे रेड कलर करवाया हुआ है, उसको आपको न्यूट्रलाइजिंग करना है। जैसे मेहंदी वाले हेयर है उस पर आप बेस शेड कर रहे हो, ठीक है, तब आपको न्यूट्रलाइजिंग करना होता है। तो आपको न्यूट्रलाइजर बहुत जगह करना होता है। तो आपको इन तीनों चीज़ों को, तीनों कलर ट्यूब्स को कहाँ यूज़ करना है, सिर्फ न्यूट्रलाइजिंग के टाइम पे, ठीक है। तो आप देखते हुए जब आप आपके पास क्लाइंट आता होगा, उनके बालों पे अगर मेहंदी यूज़ करी हुई है तो आप बेस कलर कभी भी करते हो तो आपका बेस कलर प्रॉपर नहीं आता है, कहीं ना तो कहीं वो मेहंदी वाली टोन फिर भी नज़र आती है, ठीक है। तो, तो भी आपको क्या करना होता है, ये majirel mix वाला जो कलर्स है वो आपको उसके अंदर डालना होता है, जो भी आपका बेस या फैशन शेड है, ठीक है। तो majirel जो मिक्स है इसके बारे में हम कंप्लीट पढ़ेंगे। तो फिलहाल मैंने आपको बता दिया कहाँ कहाँ यूज़ करना पड़ता है, ठीक है। और इसको आप बेस शेड के अंदर मिक्स करोगे और फैशन शेड के अंदर, फैशन शेड आपकी जो भी आपका जैसे टोन होती है, रिफ्लेक्शन होती है जो आपकी, उसके अंदर आप इसको मिक्स कर सकते हो majirel mix को। कितनी कलर ट्यूब होती है? ब्लू, ग्रीन एंड वॉलेट। तो अभी हम देख लेते हैं अंडरकोट। तो आपको अंडरकोट मैंने बताया था ना कि आपका बालों के अंदर अंडरकोट होता है, तो आपको कभी भी कलर करना होता है तो आपको अंडरकोट को भी देखना होता है, आपको न्यूट्रलाइजिंग करना होता है, ठीक है। तो उसके लिए आपका एक नंबर का जो अंडरकोट होता है वो होता है very very dark red. Second number का होता है very dark red, third number का होता है डार्क रेड, फोर्थ नंबर का होता है रेड, फाइव नंबर का होता है रेड ऑरेंज, सिक्स नंबर का होता है ऑरेंज, सेवन नंबर का येलो ऑरेंज, एट नंबर का येलो, नाइन नंबर का पेल येलो एंड टेन नंबर का पेलस येलो, ठीक है। तो इसको आपको न्यूट्रलाइजिंग करना होता है। और आपको कहाँ कहाँ यूज़ करना है, जैसे आपके आपने किसी कलर बालों पे आपने रेड कलर करा हुआ है या फिर कॉपर कलर करा हुआ है तो उसको न्यूट्रलाइजिंग करना है तो आपको यूज़ करना पड़ेगा। या फिर कोई मेहंदी वाले हेयर आपके पास आए हैं, उनकी जो आपको नज़र आ रहा है ऑरेंज टोन रेड टोन नज़र आ रही है, तो आपको न्यूट्रलाइजिंग करना पड़ेगा, ठीक है। तो कितना मिक्स करना है वो आपको देखना है। जैसे क्लाइंट के हेयर है चार नंबर के, ठीक है, और चार नंबर पे उन्होंने मेहंदी यूज़ करी हुई है, तो आप कौन सा कलर यूज़ करोगे? चार नंबर का बेस कलर मिक्स करोगे उसके अंदर, ठीक है। चार नंबर का जो आपका बेस है वो होगा, उसके अंदर आपको मेहंदी वाली टोन को न्यूट्रलाइजिंग करने के लिए आपको ग्रीन कलर मिक्स करना पड़ेगा, ठीक है। कितना मिक्स करना है उसको समझते हैं। देखो एक से लेके वन टू, वैसे वन टू पे हम न्यूट्रलाइजिंग करते ही नहीं है, ठीक है, इस पर आप डायरेक्ट कर देना। यहाँ से स्टार्ट करते हैं हम थ्री फोर फाइव, ठीक है। तो थ्री फोर, ठीक है, यहाँ पर आपको क्या करना होता है, ग्रीन कलर यहाँ पर आपको मिक्स करनी है, ठीक है। कभी भी आप यहाँ पर इस लेवल पे काम करते हो तो आपको ग्रीन कलर मिक्स करना पड़ेगा। फाइव को भी ले लेते हैं, ठीक है, तीनों पे, ठीक है, थ्री फोर फाइव, तो इन तीनों पे आपको कौन सा कलर मिक्स करना होगा, ग्रीन कलर आपको मिक्स करना होगा। सिक्स और सेवन, सिक्स और सेवन पे आपको ब्लू कलर मिक्स करना पड़ेगा। कोई कभी भी आप सिक्स सिक्स नंबर पे कलर कर रहे हो या सेवन नंबर पे कलर कर रहे हो तो आपको ब्लू कलर इसके अंदर मिक्स करना पड़ता है। सेवन एट नाइन टेन, यहाँ पर आप करोगे वॉलेट कलर मिक्स, ठीक है, वॉलेट कलर आप यहाँ पर यूज़ करने वाले हो। तो आप देखते हैं हम कैसे कैसे आपको लेना है, कितना परसेंट आपको लेना है। तो थ्री नंबर पे आपको लेना है, कभी भी आप तीन नंबर का अगर कलर करते हो, ठीक है, इसको तो तीन नंबर का अगर आप कभी कलर करते हो तो आपको वन फोर्थ पार्ट आपको लेना पड़ेगा। वन फोर्थ कितना होता है, अगर 50 ग्राम की कलर ट्यूब है तो लोरियल की जो कलर ट्यूब्स होते हैं वो 50 ग्राम की है, तो 50 ग्राम के अंदर फोर्थ पार्ट कितना होता है, 12.5। मतलब अगर आप चार नंबर का, चार नंबर की कलर ट्यूब लिया आपने तो चार नंबर की कलर ट्यूब के अंदर आपको 12.5 ग्राम आप इसको इसके अंदर मिक्स करोगे ग्रीन कलर को, ठीक है। और चार नंबर का अगर आपका कलर करना है, सॉरी यहाँ पर तीन, ठीक है, तीन नंबर का अगर कलर ट्यूब लोगे, चार नंबर की अगर आप कलर ट्यूब लोगे तो उसमें आप फोर टू सिक्स, ठीक है, फोर टू सिक्स सेंटीमीटर आप उसमें यूज करने वाले हो। फोर टू सिक्स सेंटीमीटर कितना होता है, देखो ये आपका बाउल है, बाउल के अंदर आपको ये चीज देखने को मिलता होगा, जैसे सेंटीमीटर हो गया ये चीज, ठीक है, नजर आ रहा है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर आपको मिल रहा है सेंटीमीटर देखने को, तो ये जो आपका सेंटीमीटर है ये आपका जीरो टू वन आपका सेंटीमीटर है, ठीक है, तो वन टू टू, ठीक है, ये आप देख लेना आपके बाउल के अंदर इसके अंदर होता है। तो इसको सेंटीमीटर के अकॉर्डिंग आप लेने वाले हो, ठीक है। तो जैसे ये आपकी ग्रीन कलर ट्यूब है, ये आपकी ग्रीन कलर ट्यूब है, तो ग्रीन कलर ट्यूब को आप इसके अंदर लोगे तो मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे आपको लोगे, सॉरी। तो जैसे ये ग्रीन कलर ट्यूब है, ठीक है, इसको आप लेने वाले हो सेंटीमीटर के अकॉर्डिंग। मैं एक मिनट यहाँ पर ऐसे ये चीज, ठीक है, तो ये क्या हो गया आपका एक सेंटीमीटर हो गया, ये आपका एक सेंटीमीटर है, ठीक है। तो ऐसे ही आपको लेना पड़ता है, ये जो आपका कलर कटर होता है ऐसा ही लेना पड़ता है, ठीक है। तो आप इसको बाउल में देख लेना आ, कैसे कैसे आपको नजर आता है, अच्छे से इसको देख लेना। तो फोर्थ नंबर पे, मतलब जब आपका फोर नंबर का रेड अंडरकोट आता है तो वहां पर आपको फोर टू सिक्स सेंटीमीटर आपको यहाँ पर कलर ट्यूब्स लेनी पड़ेगी। जैसे आपने ग्रीन कलर ट्यूब ली, कितने लोगे, four to six centimetre. Five number पे आप लेने वाले हो फोर सेंटीमीटर, ठीक है। जैसे जैसे आप नीचे जाते रहोगे वैसे वैसे आपका सेंटीमीटर कम होता रहेगा। फाइव नंबर पे आप फोर सेंटीमीटर लेने वाले हो। सिक्स नंबर पे आप लेने वाले हो टू से थ्री सेंटीमीटर, ठीक है, ये सेंटीमीटर है। सेवन नंबर पे भी सेम टू से थ्री सेंटीमीटर आप लोगे। एट नंबर पे येलो पे आप लेने वाले हो one to two centimetre. Nine number पे आप लो, लोगे हाफ सेंटीमीटर, ठीक है, यहाँ पर आप हाफ सेंटीमीटर लोगे। टेन नंबर पे आप हाफ सेंटीमीटर लेते हो। मतलब आप जब आप नीचे जाते हो, जब आपको eight nine sorry nine ten पे अगर आपको न्यूट्रलाइजिंग करना होता है येलो टोन को, ठीक है, तो आपको क्या करना होता है, बिल्कुल ही आपको हल्का सा लेना पड़ता है, बहुत ही आधा सेंटीमीटर आपको लेना पड़ेगा, क्लियर है।
तो यहाँ पर आपको ऐसे ही इसके अकॉर्डिंग ही आपको चलना पड़ेगा, ये कंपनी का रूल होते हैं, ठीक है। अगर आप इसके अंदर ज़्यादा मिक्स करोगे तो आपका क्या होएगा, आपका जो आ, जैसे येलो टोन है इसके अंदर आपको वॉलेट कलर नज़र आ जाएगा, ब्लू कलर नज़र आ जाएगा, ठीक है। तो आपको ज़्यादा मिक्स नहीं करना होता, यहाँ पर आप नॉर्मल ही मिक्स करोगे। तो ये आपका मेन चीज़ है, इसको आप समझ लेना। मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूँ, वन फोर्थ, अगर पचास ग्राम की कलर ट्यूब है तो आपको साढ़े बारह ग्राम, ठीक है, ट्वेल्व पॉइंट फाइव ग्राम आप कलर ट्यूब लोगे। किसके अंदर मिक्स करना है, कोई भी फैशन शेड या बेस कलर के साथ। अगर आप तीन नंबर का बेस शेड ले रहे हो तो आपको मिक्स करना पड़ेगा, या फैशन शेड ले रहे हो तो आपको मिक्स करना पड़ेगा। फोर नंबर पे आप फोर टू सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है, सेंटीमीटर ऐसे होता है, देखो ऐसे, जैसे ये एक सेंटीमीटर हो गया, ये दो सेंटीमीटर हो गया, तीन चार, तो आपको एक सेंटीमीटर ट्यूब से निकालना है इतना सा, तो आपका होएगा एक सेंटीमीटर। तो यहाँ पर कितना है, फोर टू सिक्स सेंटीमीटर है। अगर आपको लगता है कि ज़्यादा रेड टोन है तो आप ज़्यादा लोगे, सिक्स सेंटीमीटर लोगे, ठीक है। तो ऐसे आपका क्या होगा, ये फोर सेंटीमीटर हो गया। तो आपके बाउल पे ऐसे ऐसे लाइनिंग रहती है, एक सेंटीमीटर दो सेंटीमीटर। रेड पे आता है आपका फोर सेंटीमीटर, ठीक है, फाइव नंबर मतलब सिक्स नंबर पे आता है टू से थ्री सेंटीमीटर, सेवन नंबर पे आता है टू से थ्री सेंटीमीटर, एट पे आता है वन टू टू सेंटीमीटर, ठीक है, नाइन पे आता है हाफ सेंटीमीटर और टेन पे भी आपका आता है हाफ सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये आपको सेंटीमीटर यूज़ करना पड़ता है। जो आपका blue green violet colour tubes है ये आपको न्यूट्रलाइजिंग के लिए ऐसे यूज़ करनी पड़ती है। बट कंपनियों ने क्या करा हुआ है, ये शेड्स है जो उनसी, ये अभी फ़िलहाल इन्होंने बंद करी हुई है। इन्होंने बंद क्यों करी हुई है, क्योंकि इन्होंने शैम्पू लॉन्च करे हैं, जैसे इनका ब्लू शैम्पू हो गया, ग्रीन हो गया, वॉलेट शैम्पू हो गया, ये इन्होंने कंपनी ने लॉन्च कर हुआ है लोरियल कंपनी ने, ठीक है, जिसकी वजह से इन्होंने ये वाले कलर्स, ठीक है, अभी कम मार्केट में लाना बंद कर दिया है। वो इसलिए यूज़ बंद कर दिया है ताकि उनकी जो दूसरी इनके शैम्पूस है वो सेल होए। अगर इन्होंने ये चीज़ वापस लिया है तो उनके वो सेल जो होगा वो कम हो जाएगी, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल ये बंद है। बाकी स्टिक्स में जैसे मैंने आपको अभी दिखाया था स्टिक्स कंपनी का, तो इसके अंदर आपको मिल जाएगा, जैसे ग्रीन लिखा हुआ है, ठीक है, तो ऐसे ही आपका स्टिक्स कंपनी में होता है ग्रीन, इसका भी सेम मिक्सिंग रेशो यही ही होगा, ठीक है। अगर आप कंपनी दूसरी ले रहे हो तो भी आप इसी के अंदर जाने वाले हो। तो ये होता है मिक्सिंग रेशियो। बहुत से लोग कंफ्यूज रहते हो, इसके फॉर्मूले में घुस जाते हो, ठीक है, फॉर्मूला भी आता है अलग है, बट अभी फ़िलहाल आप इसको ऐसे माइंड में सेट कर लो कितना परसेंटेज आप आपको लेना पड़ेगा। तो ये था हमारा आज का टॉपिक majirel mix पे, और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था ये, क्योंकि आपको कभी भी टोन को कट करना पड़ जाता है। एग्जाम्पल के लिए जैसे आपका आपके पास 6.3 आपको कलर चाहिए, 6 पे क्या है, ऑरेंज अंडरकोट है, ठीक है, और आपके पास 6.13 कलर नहीं है, तो आप क्या करने वाले हो, 6.3 के अंदर आप ब्लू कलर इसके अंदर मिक्स करोगे। कितना मिक्स करोगे, 2 से 3 सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये था आज का टॉपिक। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना अगर नहीं करा है तो। मिलते हैं पार्ट 15 के अंदर, देखते हैं क्या नए टॉपिक में लेके आने वाला हूँ। अभी के लिए बाय।